So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे OnePlus device में आपको अगर मैसेजेस आते हैं बट उसमें अगर आपको साउंड नहीं आता तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो, जब भी अगर आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपने OnePlus device की सेटिंग्स ओपन करिएगा। Then आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है और आपको थोड़ा स्क्रॉल करना होगा, नोटिफिकेशन साउंड पे क्लिक करिए और यहाँ पे आप लोग ये चेक करिए कि यहाँ पे तो आपका प्रॉपर तरीके से साउंड आ रहा है, ठीक है। अगर यहाँ पे आपका प्रॉपर तरीके से साउंड आता है बट आपको मैसेज आने के बाद ही नहीं आता तो आपको एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करना होगा, ठीक है। Then आपको स्क्रॉल करना है, उसके बाद आप लोग बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करें, आपको रीसेट फ़ोन पे क्लिक करना है और आपको सेकंड ऑप्शन मिलता है रीसेट आल सेटिंग्स का। तो सिंपल आपको आल सेटिंग्स को कर देना होगा रीसेट, ठीक है। तो बेसिकली इसमें होगा क्या, आ, जो भी गलत एक्टिविटी हुई होगी जिसकी वजह से आपको मैसेजेस में साउंड नहीं आ रहा था, अब वह साउंड आना स्टार्ट हो जाएगा और सेटिंग्स को रीसेट करने में आपका कोई भी स्टोरेज का डाटा डिलीट नहीं होता, आपको निश्चिंत रहना है। Okay, so topic is cover, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.